इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Elcet-Dec Syrup दो दवाओं का मिश्रण है जो फाइलेरिया का प्रभावी रूप से इलाज करता है। यह संक्रमण के कारण होने वाली असुविधा से राहत देने के लिए कृमियों के खिलाफ लड़ता है। Elcet-Dec Syrup एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है। इसे डॉक्टर की पर्ची के अनुसार लेने की सलाह दी जाती है। इसे भोजन के साथ लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर प्रभाव के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए। बताए गए Dose से अधिक न लें क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर पर नुकसानदायक असर हो सकता है। अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो याद आने पर इसे तुरंत लें। यदि आप बेहतर महसूस करते हैं तब भी इलाज पूरा करें। Elcet-Dec Syrup के कारण कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे मिचली आना, कमजोरी, सिरदर्द, मुंह में सूखापन आदि। ऐसे किसी भी साइड इफ़ेक्ट को दूर करने के लिए सलाह दी जाती है कि पोषक संतुलित आहार खाएं और खूब सारा तरल पदार्थ पिएं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट बढ़ जाते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको किसी एलर्जिक रिएक्शन यानी कि चकत्ते, खुजली, सूजन, सांस फूलना आदि का अनुभव होता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आप किसी भी स्वास्थ्य समस्या के लिए कोई दवा ले रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है। आमतौर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है, लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रहे हैं तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।